कि मैंडम राइट जब बसक अगर मैं बारे में बात करूं तो यहां पर कल हम लोगों ने देखा था कि एक आठ साल की बच्ची है जो पहली बार अपना बस जर्णी लेना चाहती थी यह बच्ची आठ साल की है और इसी के इर्द-गेर्द पुरा कहानी मेरा घूम रहा है अब इसे मैं सीन वाइज बाठ दू तो और पी इजी हो जाएगा तो कल हम लोगों ने जो समरे इदिशन देखा था उस समरे इदिशन के उपर बात करते हैं नौ पहला सीन के बारे में बात करें तो बता रहा है कि देर वर्ज गर्ल नेम वैली अमा को वस कॉल्ड वैली फॉर शॉट शॉट शी वस एट यर्ट ओल्ड एंड वेरी क्यूरियस अबाउट तिंग क्यूरियस का मतलब है आपका जो एट्रक्शन होता है कोई चीज के बा रहा है अब उसके उमर के कोई प्लेमेट्स वहाँ पे था नहीं जिसके साथ वो खेल सके और दिस वस आल अबाउट ऑल शी हैद टू बट फर वैली स्टेंडिंग अधा फ्रॉंट दोर वस वेरी बिट अस एंजॉएबल अस एनी आप दा इलाबोरेट गेम्स अदर का अंदाज था उससे वैली का जो यह खड़ा रहना है कि कुछ अलग नहीं कि आपको खेल कूद में मजा मिलता है आनंद मिलता है चुकि वैली को यहां पर मिल रहा था वाचिंग दे स्ट्रीट गेव हर मेनी न्यू अन्यूजवल एक्सपीरियेंस वो स्ट्रीट के पास ख नाओ तब मोस्ट फैसिनेटिंग थींग आफ आल वस था बस यहां पर सबसे आकर्शित बोल सकते हैं यह उसका जो पसंदिदार चीज था वो था वो जो बस जो गाउं से शहर और से गाउं जा रहा था यह बस उस स्ट्रीट से पास करता था हर एक घंटे में तो बस तो बस एक बेख पास अंचवा नेया बस वाच पैसंजर को लेकर आना जाना करना यह वैली का भौती जओफुल मोमें था उसके लिए डे अफटर देशी वोच्ट बस वोच्ट बस and gradually, a tiny wish crept into her head and grew there. तो automatically, अगर हम लोग यहाँ पर देखे, तो day by day उस बस को watch कर रही थी और उसके मनी मन में एक इच्छा जगने लगा, कि उसे भी बस राइड चाहिए, वो भी बस को राइड करना चाहती है. एक बारी से, मगर बस को राइड करना चाहती है. तो वैली देखती रहती थी, उन लोगों को जो बस से उतर रहे हैं और बस के अंदर जा रहे हैं. तो अगर उसका कोई दोस्त पहले बस राइड ले चुका है और वो ये बताना चाहता है कि वो बस राइड कहता था, तो वैली उसे इंग्लिश में प्राउड प्राउड कहता था, मगर उसका मतलब हो नहीं जानते थी. इतना जानते थी कि ये एक डिसे अप्रूबल है ये एक स्लैंग एक्सप्रेशन है जो ना को समझाते हैं. Over many days and months, वैले लिसन केरफूल तो था कन्वरसेशन बट्विन देनेवर्स तो रोजाना उसका क्या काम था, उसकी नेवर्स का बात्चीत सुनना कि जो रेगुलर्ले बस में जाना आना करते हैं. This way, she picked up various small details about the bus journey और इस तरीके से वो छोटा-छोटा डिटेल्स उस बस जर्नी के बारे में एक अत्रित करने लगी। The town was six miles from her village, the fair was 30 paisa one way to a town where the town was 6 mile की दूरी में था, करीबन 9 किलोमेटर का दूरी था और उसका fair था 30 paisa एक साइट का 30 paisa और एक साइट, which is almost nothing at all. She heard one well-dressed man say but to valley who scarly saw that much money from one month to the next. He seemed a fortune. The trip to the town looked 45 minutes to us ke घर से सब्सक्राइब का रस्ता होता था उसके घर से गाउं तक विजित आल्मोस्ट एट आल शी हट वन वेल ड्रेस्ट मैन सौ बट्ट वैली तो आटमेटिकले हम लोग देख रहे हैं यहां पर वैली ने बहुत सारा का इंफर्मेशन एकत्रित कर लिया है उसने एकत्रित कर लिया है कि छे माइल का दोरी है उसके घर से और टाउन तक जो कि बस पैटाले सिनट का समय लगाता है अगर वो अपने सीट पे बैठी रही और दुबारा तीस पैसा दी तो उसे बस फिर गाउं में लाकर उतार देगी और यह मेंट दाट शी उट टेक दा वान ओक्लॉक बस रिच दाउन एड वन फॉर्टी फाइब बैक होम बाई टू फॉर्टी फाइफ तो उसका अंदाज है कि जाने आने में पैटालेस मिनिट पैटालेस मिनिट गंटा मुआ पर बस कुछ देर रुकेगा तो इस तरीके स उसने पूरा कैलकुलेशन कर लिया प्लैन कर लिया यह कैसे जाना अब घर से निकले की कैसे यह बहुत इंपोर्टेंट तो अगर हम लोग इस पार्ट को देखे तो राइटर ने आपको बताया है कि वो समय जो था वो एक स्प्रिंग का दे था और बस विलेश पॉइंट से लीव करने वार्ट ला था जबकि वैली का आवाज गुंजने लगा स्टॉप दो बस्टॉप दो बस और एक छोटा सा हाथ कमेंटिंग रुकने के लिए बोल रहा था बस धीरे-धीरे स्लो हो गया और कंड़क्टर ने मू निकाल के कहा कौन है जिसको जल्दी आने के लिए कहिए तो मैं वही हूँ जिसको बस में उठना है और उसके हाथ में पैसा था जो उसने कंड़क्टर को दिखाया ओके ओके बट फिर्स्ट यू मस्ट गिट ऑन बस सेट अगर इस बात के बारे में बात करें तो यहां पे आप अगर देखें तो अगर हम लोग देखें तो यहां पे जो आपका बस है यह बस और डी कंड़क्टर उस बस में वैली को उठा चुकी है कि नेवर माइन ही सेट आई केट आउन बाई माइसल्फ यू दोंट हब करने के लिए कि वह उपर आजाती है तो कंड़क्टर वाज जॉली शॉट और फॉंड ऑफ जोकिंग तो हाव वस अ कंड़क्टर स्कारेक्टर ही वाज जॉली जॉली परसन और फॉंड ऑफ पहली बार कंड़क्टर ने वैली को मैडम बुलके रेफर किया तो हर कोई साइड हो जाईए और हमारे मैडम को जाने दीजिए मतलब है जब आप ऑफिशियल वर्क नहीं होते हैं सुबह का समय या शाम का समय हमारा ऑफिस पैसेंजर जाना आना करते हैं तो इस टाइम को अगर हटा दे तो दोपायर का जो समय होता है उसको स्लैक टाइम ऑफ दे बोला जा रहा है जहां पर आपके बस में बहुत वैली के तरफ देख रहते और हस रहते वैली वस ओवर करम विच साइनेस वैली पहुत ज़्यादा शर्मा गई सबका आंग बचाते हुए वह अपने एक एमटी सेट में जाके बैड़ गई कि नाओ मीवी स्टाथ नाओ मैडम दे कंड़क्टर आख स्माइलिंग देनी ब्लीव इस हिसल ट्वाइस और बस मूट फॉरवर्ड वित रोड यहां पर बसका जो आवाज है उसको रोड बोलके समझाया गया है कंड़क्टर ने विसलिंग किया और विसलिंग करने के बाद बस चोड़ दिया और वह एक बस अब यह बस का डिस्क्रिप्शन दे रहा है इस पराग्राफ में यह एक नया बस था जिसके बाहर के तरफ वाइट और ग्रीन स्ट्राइप से पेंट किया था जो अंदर का पार्ट था वहां पर जो बार्स लगे हुए थे जिसमें हैं वह बार्स यहां पर सिल्वरी कलर के थे इसका मतलब इस स्टील के बने हुए थे जो कि सिल्वर की तरह चमग रहे थे डिरेक्री इन फ्रॉंट और वैली अब दा विंशिल्ट दियर वस ब्यूटिफुल क्लॉक शिट्स वेर सॉफ्ट अन लक्सेरियस तो आपके जो बस ब्लाइं तो ब्लाइं तो ब्लाइं तो ब्लाइं तो अपने सीट के ओपर खड़ी हो गई और बाहर जहांकने लगी तो बस वस नाओ गूए लाओं बैंक अफे चैनल रोड वस वेरी नेरो वन साइट देर वस थे कैनल और ब्यूंट इट पाम ट्रीस ग्रास लैंड 90. and the blue blue sky. Now over here, the writer want to describe the greenery on the both sides of the bus in which the bus is moving on the the other side was a deep beach and the acres and records of green flin green green and green as far as I could go. So, the writer highlights are greenery over your oh, it was so wonderful. Suddenly, she was startled by your voice. Listen child said the voice it shouldn't stand up like that sit down तो एक वोईज उनको बताया कि आप खड़े मत रही है बैट जाहिए नहीं तो गिर जाएंगे क्योंकि बस अगर ब्रेक करता है या बंपर पर आता है तो आप गिर जाएंगे sitting down she looked to see what had spoken it was an elderly man who had honestly been concerned for her but she was annoyed by his attention तो एक बुज़र्ग आदमी जो वैली के बारे में सच मुझ सोच रही थी सोच रहा था मगर वैली उस आदमी का सोच से काफी नाराज है there's nobody here whose child she said hauntingly I have paid my 30 पैसा like everyone else तो ताली proudly कहा कि मैंने अपना पैसा दिया है 30 पैसा और मैं कोई बच्ची नहीं हूँ the conductor chimed in oh sir this is a very grown-up madam do you think a mere girl could pay her own fare and travel to the city all alone तो conductor यहां से थोड़ा पार्ट जोड़ दिया क्या को आपको लगता है कि कोई बच्ची अपना पैसा खुद दे के और city तक अकेला travel कर सकती है यह तो हमारी एक grown-up madam है very short and angry glance at the conductor and said I am not a madam please remember that and you have not yet given me my ticket तो आप यह दिमांग में रखे के मैं madam नहीं हूँ और आपने मेरा टिकेट नहीं दिया भी तक हो मैं भूल गया था I will remember the conductor said mimicking her tone the conductor valley her tone को mimic कर रहा था बस में जितने भी लोग थे वो लोग हस रहे था no valley to join in the laughter to value the conductor punched a ticket and handed it to her just sit back and make yourself comfortable why should you stand when you have paid for a sit तो जब आपने पैसा दिया है तो आप खड़ी क्यों रहेंगे बैट जाहिए विकादाई वांट टू she answers standing up again but if you stand on the seat you may fall and hurt yourself when the bus make a sharp turn or hits a bump that's why we want you to sit down child the conductor really उसके बारे में सोच के उसको बताए कि आप नीचे बैट जाए नहीं तो आप गिर जाएंगे अगर बस turning लेता है या बस का अगर बंपर आता है तो आप उस बंपर में जब बस ब्रेक करेगा तो अब गिर जाएंगे I am not a child I tell you she said irritably I am 8 years old तो 8 साल की हूं मैं कोई बच्ची नहीं हूं of course of course how stupid of me 8 years my the bus stopped and some new passenger got on and the conductor got busy for a time afraid of losing her seat valley finally sat down तो वैली अल्टिमेट ले अपने सीट पर बैड़ गी क्योंकि उसको डर था उसका सीट कई चिनना जाए अन एल्डर्ली वोमेन केम एंड सेट बिसाइड हर आरी ओल अलों डियर शी आस्ट वैली अस बस स्टार्ट अगें तो जैसे बस स्टार्ट करके मूव करना शुरू किया तो उस एल्डर्ली वोमेन ने पूछा किया आप अकेली जा रही है वैली इस औरत को पसंद नहीं आ रही थी क्योंकि यह औरत का जो कान है कान में बड़े बड़े चीद्र है और उस चीद्र में वो एक अगली यह रिंग पैनी हुए है तो मतलब वो यह रिंग जो है वो पसंद नहीं हाई और वो पान्च अब आ रही थी पान के साथ सुपा था उसके मुह से पान का जो पिक है वो कभी भी निकल सकता है ओ कुड़ बी सोशल विच सच परसंट यह साम ट्रावलिंग अलोजी अंसट कर्ट ली और आइं गॉट टिक टू तो यहां पर वैली अपना डिस्प्लीजर दिखाते हुए अपना डिसकंफर्ट दिखाते हुए कि वो टाउन जा रही है और उसने तीस पैसे का टिकट भी लिया है और वाई दोंट यू माइं यूर ओन बिजनेस से वैली बट शी लाफ्ट आप अपना चीज को क्यों नहीं समझते आप अपना बिजनेस समाले ना आप मेरे बारे में क्यों सोचते हैं तब वो औरत भी हस प्रॉपर फॉर सच यॉंग परसें तो ट्रैवल अलोन दू यू नौ एग्जाक्ली वर्यर गॉइंग इंटाउन वाट तो यह औरत बहुत ज्यादा चिंतित थी वैली के लिए क्योंकि वह कहां जा रही है कौन सा स्ट्रीट में जा रही है कौन सा घर में जा रही है तो वैली ने थोड़ा अपना डिसकंफर डिखाते हुए उस औरत को बोला के मैं मिरको पता है मैं कहा जा रही हूं और मुझे आप डिस्टर्ब मत कीजिए हर फर्स जर्णी वाट केरफुल पेंस टैकिंग इलाबरेट प्लैंट शी हद तो मेंग फर हिट शीव थ्रिपली सेव वाटेवर स्ट्रे क्वाइन स्काइम हर वे रिजिस्टिंग एवरी टेम्टेशन तो बाई पीपरमेंट टॉइज बलून्स और लाइक अन फाइनली श पैसा तो यह जो साठ पैसा भाड़ा का जो उसने बचाया है वह बहुत मेहनत से बचाया है कैसे पहली बार उसके अंदर बहुत सारे इच्छा थे कि वह पिपरमेंट्स खरीदे टॉइज खरीदे बलून्स खरीदे मगर सारे टेम्टेशन को उसने कंट्रोल किया और तब जाके उसने यह साठ पैसा एक अत्रित किया है सबसे प्रॉब्लम हुआ था गाओं के मेले के दिन वहां पर एक मेरी गोराउंड था जिसमें वैली चड़ना चाहते थी मगर अगर वहां पर चड़ती तो बस नहीं चड़ पाएगी तो वह टेम्टेशन को कंट्रोल की वैली और यह भी उसने मैनेश कर लिया क्योंकि उसे पता था हर दिन ममी लंच के बाद एक छोटा सा नीद लेती है नैप जो की एक से लेके चार बज़े तक होता है और यही तीन घंटा था वैली के पास अपना एक्सकर्शन पूरा करने के लिए और वो सारा दिन वो दर्वादे के पास खड़ी रहती थी और बाहर के लोगों के बारे में बात्चीज सुनती रहती थी नाओ तुरिद इस तेम आवस गुड़ी तो आज पहली बार हम लोग यह एक्सकर्शन जो वो करने जा रही है वो विलेज से बाहर कर सकती है दो बस रोल्ड ओन नाओ कटिंग अक्रोस अ बेर लैंड्सकेप नाओ रशिंग तुरिए टाइनी हमलेट और पास अओड वेसाइड शॉप सम्टाइम दबस सीम्ड ओन दॉइंड पॉइंट आप अनदर वेकल वेकल तो बस चल रहा था कभी कभी कोई वेकल सा रहा था उसको साइड दे रहा था कभी ओवर्टेक कर रहा था सबतलो सम्हाव इपास्ट आप स्मूथली लविए अल अब्सकेल सेफली बिहाइं सारे अब्सकेल्स को पीछे छोड़के बस धीरे धीरे बर्रा था त्रीस केम रनिंग तोर्स जेम बद थेंग तो अब थेंग तो बस रीच जेम और सीम्पली स्थेंग पुशी से जैसे एक यॉंग काउ जो की टेल हाई करके यहर में अपना पूछ उठाके और बसके इर्दगिट दौर रही थी तो आगे दौर रहा था या पीछे दौर आगे दौर रहा था बसके सामने दौर रहा था तब लस्ट बस स्लोट टुए क्रॉल और ड्राइवर साउंड इस ह अपना होन बजा रहा था यह जो काउ था यह डर के मारे इधर से उधर उधर से इतर गैलप कर रहा था और वह भी बसके सामने यह चित्र आप देख सकते हैं इस चित्र में आपको दिखाया जाएगा कि कैसे वह गाय दोर रहा था सम्हाओ दिस वे वस वेरी फॉनी तो वैली शी लफ और लफ उन्टिल देवर आई टीर्स इनाराइज तो हस्ते हस्ते उसके आखों में आसु आ गए सब्सक्राइब कुछ हसी बचा के रखिये कल के लिए अट लास तकाव मूव्ट आप दे रोड और सुन्द बस केम तुए रेल रोड क्रॉसिंग अब बहुत सारे जगा क्रॉस करके बस आ गया है रेल रोड क्रॉसिंग पे अस्पिक आफ ट्रेन कुट बिसीन इन दिस्टे सब्सक्राइब और यहां से बस एक बीजी स्ट्रीट के अंदर घुज गया क्योंकि बस शेहर में एंटर कर चुका था पर दियर इट्रावर्स अ बीजी वेल लेड आउट शॉप्पिंग स्ट्रीट अंटर अवाइडर थूफेर सच बीग ब्राइट लुकिंग शॉप्स वाट ग्लिटरिंग डिस्टेश अफ्लोथ और अधर मर्चंडाइब सच बी अधर लोग उतर गये वैली को छोड़ कि वैली मुआ पर थी बाकि सारे लोग उतर गये उसने और एक तीस पैसा निकाला और उसको कंड़क्टर के हाथ में थमा दिया क्यों क्या कुछ हुआ है नहीं कुछ नहीं मुझे लगा था मैं एक बस ड्राइड लोंगी और इस कारण से मैं बस में आ गई देंट यहां पर है तो एक बर उतर के देख लेजिए और बस में आने से नहीं डरी अब से उतरने से क्यों डर रही है नहीं तो कंड़क्टर ने कहां चलिए मेरे साथ उस टॉल पर चलते हैं कुछ कोल ड्रिंग वगेरा पी क्या आते हैं नथीं तो यह पास उतने पैसे नहीं है आप मुझे मेरा सिप्ट डे दीची इची इत वी मैं तरफ से आपको ट्रिट होगा नो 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 शीज़े फ़र्म लीप्ली प्लीज नो पूल यह नो शीज़े पर्म लीप्लीज नहीं हैं कि अग्ड़क्टर श्ट्रग अन्दी वेट अंटल इट वस टाइम पर दो बस तो बिगें दा रिटर्न जर्नी अगें दियर वर मेरी पैसेंजर तो अब समय हो गया है बस रिटर्न आने का और यहां पे काफी ज्यादा पैसेंजर भी हो गया है ओंच यूर मदर बी लुकिंग फर यू थे कंड़क्टर आस्ट में गेव गर्ल हर टिकेट चब कंड़कर ने उसको रिटर्न टिकेट दिया उसने पुछा क्या तुमारी मा तुमारी मा तुमारे लिए नहीं सोचेगी no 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 one will be looking for me she said this the bus started again and there were the same wonderful sights valley wasn't bored in the slightest and the greatest greeted everything with the same excitement she felt the first time but suddenly she saw a young cow living dead by the roadside just where it had been struck by some fast-moving vehicle isn't that the same cow that run in front of the bus on our trip to town to conductors will confirm key K automatically now the bus started again and there were the same wonderful sights to valley wasn't bored in the slightest and greeted everything with same excitement valley ko bilkul boring nai lag ra tha वो उसी excitement से देख रहे थी जिस excitement से वो आने के समय देख रहे थी बट सड़नली सी saw a young cow lying dead by the roadside just where it had been struck by some fast-moving vehicle isn't that the same cow that run in front of the bus on our trip to town she asks the conductor उसने conductor से पूछा क्या वही वही गाय है जो हमारे आगे पीछे घूम रहा था जो आगे घूम रहा लोग जब गाउं से आ रहे थे दा कंड़क्टर नोड़ेट एंड शी वस ओवर कम विच सैटनेंस बिकॉस उसका को को कोई ने धक्का मारा है कोई फास्ट मूविंग वेकल ने और वो काव वहां पर मर गया है और वह बहुत दुखी हो गई और उसके बाद से वह बाहर देखना छोड़ी दी क्यूंकि उसने देखा यहां पे रिस्क्राइब किया गया है वाट है बीन लवेब ब्यूटिफुल कुछ समय पहले जो जिन्दा था अभी वो मर चुका है तो यह द्रिश्य देखके जो आक्सिडेंट का द्रिश्य है जहां पे चार और ब्लड़ी ब्लड था और इसके आँख में कोई लाइफ नहीं था लाइफलेस लग रहा था देखना नहीं चाहती थी क्योंको सारा एंथुजियाजिम जो था सारा जो उसका इनरजी था वो थोड़ा सैड हो गए थी जो अब बूलेगा नहीं आपका फेर लाने के लिए शी लुट लूट रूट इसके बूलेगा नहीं आपका फेर लाने के लिए सब्सक्राइब के लिए उसके साथ बात कर रहे थी और यह जो आंटी थी इस आंटी को यहाँ पे चैटर बॉक्स बोला गया है इसका मत्तब है वो बहुत ज़्यादा बात करते थी और हव्याव यू बिन सेटर आंट विए वैली के मिन शी स्पोक वरी कैस्वली नॉट एक्सपेक्टिंगा रिप्लाइब कुछ ना बोलके हसके अंदर चले गई और उसके मा और उसके आंटी बातचित कर रहे थे यह स्यूराइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक शक्राइब हुआ लिए लिए सफ लिएवा जाली को सब्सक्राइब बोले शेहर से घूम क्या गई है जस्ट इस चित फफ़ गर्ल शीज सेडर अर्ण एंड यत लुक लाइक शी पोक्सर नोस इंट आवर कन्वरसेशन जस्ट अस दो शी वैर इत ग्रून लेडी तो हर एक हमारे पाट पे उपर वो क्या कर रहा था नापना नाक गुजा रही थी वैली स्माइल का रास उनकू पता चले गाःग जसन इर है तो दिस हाओ वैली ने अपना जो डिज्यार था वो डिजेर पूरा किया वो डिजियर था वो गगा कर अब गो फट बाव ग्याज कर अबस्याद आपा कि अपने नेस्ट इसक्रूपश जो ही और विज होगा है आप अबस्याद गहां विज बटात गो जैसे ले कर दपास फ्टार्डप नेढगे हैं जा इन एंडेट अबस्टूबस्स आप अबस्टिया जाद